apple AirTag four pack मैंने ऑर्डर किया था और फाइनली आ गया है and I am proud to say कि हिंदी में पहली UNBOXING AirTag की आप अभी अपने चैनल के ऊपर देख रहे हो। और आज डेट है, एक बार कंफर्म कर देता हूँ क्योंकि काफ़ी बार ये कन्फ्यूजन होती है। तो आज तीस अप्रैल है और जैसे ही मेरे पास आया मैं साथ ही वीडियो बना रहा हूँ। और इसके साथ ही मैंने एक एक्सेसरी भी ऑर्डर की थी जो की चेन आप बोल सकते हो, क्योंकि इसको किसी भी चीज़ के साथ अगर आपको टाई करना है तो आपको इस तरीके की एक एक्सेसरी चाहिए होगी, बिना इसके आप अटैच नहीं कर सकते हो। तो इसको बाद में देखते हैं, पहले हम अपना जो फोर PACK है AirTag का इसको ओपन करते हैं और आपको UNBOXING से लेकर सेटअप सारी चीज़ें दिखाता हूँ। तो अगर हम मेन बॉक्स की बात करें, फ्रंट में जो आपको टेक्स्ट और डिज़ाइन दिख रहा है यही है। बैक की अगर बात करें तो बैक में आपको कुछ भी नहीं मिलेगा। तो अब ओपन करते हैं, पुल टैब है यहाँ पे, एप्पल स्टाइल जैसा होता है। तो अब पुल टैब को खींचते हैं और निकालते हैं AirTag को बाहर। वन टू थ्री, थोड़ा। और अब है वो मोमेंट जिसका हम सब ने बहुत ज़्यादा वेट किया। ऑलमोस्ट दो सालों से हम र्यूमर सुन रहे थे कि AirTag आने वाला है, बट ट्वेंटी ट्वेंटी वन में जाके आया। तो निकालते हैं अब, और अब यहाँ पे होने चाहिए हमारे AirTags। वन टू थ्री, ये तो यहाँ पे हैं हमारे AirTags। और पहली बार मैं भी देख रहा हूँ आपकी तरह ही। और साइड्स में दोनों साइड पे यहाँ पे लिखा हुआ है इंस्ट्रक्शंस किस तरीके से आपको सेटअप वगैरह करना है। तो अगर फर्स्ट की बात करें तो अपडेट टू लेटेस्ट iOS, तो iOS 14.5 होना चाहिए आपके फ़ोन में अगर आप AirTag यूज़ करना चाहते हो। सिक्स एस और उससे ऊपर वाले जितने भी आईफोन हैं सबके अंदर आप AirTag को यूज़ कर सकते हो। दूसरी साइड यहाँ पे बताया हुआ है कि किस तरीके से कनेक्ट करना है। तो सबसे पहले अब एक AirTag को निकालते हैं। तो यहाँ पे है हमारा AirTag प्लास्टिक रैप के अंदर। बैक की अगर बात करें तो एप्पल का लोगो आपको दिख रहा है, AirTag ऊपर लिखा हुआ है। और उसके अलावा अब प्लास्टिक रैप को निकालते हैं और फिर देखते हैं क्या क्या यहाँ पे मिल रहा है। तो बेसिकली आपको ये जो रैप है इसको निकालना है। वो बहुत ही शाइनी है यार, क्योंकि बैक में हमें स्टेनलेस स्टील मिलता है। और अब यहाँ पे क्योंकि जो बैटरी है उसके बीच में ये प्लास्टिक रैप है तो ये एक्टिवेटेड नहीं है। जैसे ही मैं इसको निकालूंगा और साउंड भी आपने सुना, तो जैसे ही आप प्लास्टिक रैप निकालोगे साउंड आ जाएगा। और अगर मैं बात करूं अब इसको कनेक्ट करने की, तो अब इसको अपने फ़ोन के पास लेके आते हैं और यहाँ पे आ गया है नीचे AirTag कनेक्ट। तो अब कनेक्ट पे क्लिक करते हैं और उसके बाद ये पूछा आप किस चीज़ के साथ आप इसको कनेक्ट करना चाहते हो, तो मैं कीज़ के साथ करूंगा। कंटिन्यू पे क्लिक करते हैं। इसके बाद मुझे रजिस्टर करना है AirTag को अपनी एप्पल आईडी के साथ। कंटिन्यू पे मैं क्लिक करता हूँ, हैप्पी कीज़, और अब पेयर हो रहा है हमारा AirTag. और उसके बाद ये बता रहा है कि किस तरीके से आप यहाँ पे फाइंड कर सकते हो हैप्पी कीज। तो अब डन पे क्लिक कर देते हैं और जो हमारा AirTag है वो सेटअप हो चुका है। और एक बार इसकी सारी चीजें बताने से पहले अगर आपको इसका लुक दिखा दूं तो फ्रंट वाला जो साइड है ये है व्हाइट प्लास्टिक, और बैक की अगर बात करें तो बैक में हमें मिल जाएगा स्टेनलेस स्टील। काफी सारे फिंगरप्रिंट्स अभी ही मुझे इसके ऊपर दिख रहे हैं। AirTag ऊपर लिखा हुआ दिख रहा होगा, design by Apple in California, assembled in China.
Ultra wide band, Bluetooth L E. Bluetooth L E जो है इसी की मदद से बहुत ही कम बैटरी ये पिएगा। और इसके अंदर जो बैटरी है वो एक साल चलती है। और अगर आप बैटरी को निकालना चाहते हो तो आपको नीचे का दबाना है और इसको ट्विस्ट करना है कुछ इस तरीके से, और अब इसको आप खोल सकते हो। अंदर है पैनासोनिक की C R twenty thirty two battery. C R twenty thirty two जो बैटरी है बहुत ही ईजिली आपको मिल जाएगी और यहाँ से बस आप इसको निकालो, नई बैटरी डालो एंड दैट्स इट। बहुत ही ईजिली सारा काम हो जाएगा। और जब भी इसको लगाना है तो आपको इस तरीके से रखना है यहाँ पे एंड डन। ये आपका जो AIRTAG है तैयार है नई बैटरी के साथ। अब AIRTAG तो देख लिया, अब जो इसका की चेन है इसको भी निकाल लेते हैं और आपको दिखाता हूँ किस तरीके से आप यूज़ करोगे जब आप AIRTAG लोगे। तो पंगा ये है कि एप्पल को हमेशा एक्सेसरीज बेचनी होती हैं, इसको किसी भी तरीके से आप अपनी की चेन के साथ कनेक्ट नहीं कर सकते हो, आपको ऐसी एक्सेसरीज चाहिए जैसा मैंने स्टार्टिंग में बताया था। और ये जो है ये सस्ते वाला की चेन है, क्योंकि जो ओरिजिनल एप्पल का की चेन है वो थर्टी फाइव डॉलर का है। अगर आप सिंगल AIRTAG लेते हो तो वो ट्वेंटी नाइन का है, बट अगर जो की चेन है जिसके साथ आप इसको कनेक्ट करोगे वो पैंतीस का है। तो एक्सेसरी जो है वो इससे भी ज़्यादा महंगी है। और ये जो मैं यूज़ कर रहा हूँ ये है बेल्किन का, इसका प्राइस है सिर्फ बारह डॉलर एंड ऑब्वियसली एक चीप पैकेजिंग के अंदर है। तो यहाँ पे आपका जो AIRTAG है वो कुछ इस तरीके से यहाँ पे रहेगा। तो एक्सेसरी के साथ ऐसा लगेगा। और अब आप इसको लगा सकते हो अपनी कीज़ के साथ या फिर बैग के अंदर डाल सकते हो। तो ये है आपका AIRTAG. अब अगर इसके फीचर्स की बात करूँ और आपको डेमो दूँ, UNBOXING हो गई, अब इसके फीचर्स की बात करता हूँ। बताता हूँ कि बेसिकली AIRTAG है क्या। AIRTAG ये जो डिवाइस है आप इसको किसी भी चीज़ के साथ कनेक्ट कर सकते हो, चाहे आप अपनी की रिंग्स के साथ करो, बैकपैक के अंदर डाल सकते हो, मतलब किसी भी चीज़ को अगर आप ट्रैक करना चाहते हो तो आप AirTags को यूज कर सकते हो। अब वीडियो में आगे बढ़ने से पहले प्राइस की बात कर लेते हैं, क्योंकि वो बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट होता है। तो अगर आप इंडिया में AirTags लेना चाहते हो तो सिंगल पैक AIRTAG जो है तो उसका प्राइस है three thousand one hundred and ninety rupees. और अगर आप फोर पैक लेना चाहते हो उसका प्राइस है दस हजार नौ सौ रुपए। एंड आई थिंक अगर आपके पास ज्यादा प्रोडक्ट्स हैं तो फोर पैक लेने में ज्यादा बेटर डील आपको मिलेगी, इसीलिए मैंने भी फोर पैक लिया है। यूज कितने होंगे इनका मुझे नहीं पता। और अगर अब मैं बात करूं यूएस की, तो यहाँ पे जो सिंगल पैक है विद टैक्सेस हमें इसका प्राइस पड़ेगा thirty one dollar and seventy six cents. और अगर आप फोर पैक AIRTAG लेते हो यूएस के अंदर तो एक सौ आठ डॉलर विद टैक्सेस ये आपको पड़ेगा। नाइन्टी नाइन डॉलर है वो है रिटेल प्राइस, उसके ऊपर टैक्स लगेगा तो एक सौ आठ डॉलर के आपको पड़ेंगे। प्राइस हो गया। अब कुछ और चीजों की बात करते हैं। I P sixty seven water resistance rating इसमें मिलती है, तो अगर पानी के अंदर भी ये गिरते हैं तो इनको कुछ नहीं होगा। बट इसका मतलब ये नहीं है कि आप सबमर्ज रख सकते हो, बट हाँ अगर स्पिल्स वगैरह पड़ते हैं, पानी के अंदर गिर गया आपने निकाला तो इसको कुछ नहीं होगा। बात करते हैं किस तरीके से काम करेगा। तो इसके लिए आपको चाहिए फाइंड माई ऐप, जो कि आपके आईफोन के अंदर आपको मिल जाएगी। वहां पे जब आप AirTags वाला मेन्यू ओपन करोगे तो सबसे पहला ऑप्शन है प्ले साउंड का, तो मैं प्ले साउंड पे क्लिक करता हूँ।
तो अगर तो काफ़ी ज़्यादा लाउड तो नहीं है बट डिसेंट है, अगर आप रूम के अंदर हो आपको सुन जाएगा। तो सबसे पहला फीचर काम करेगा, अगर मान लीजिए आपने अपनी कीज़ के साथ इसको अटैच किया हुआ है, अपने रिमोट कंट्रोल के साथ अटैच किया हुआ है और आपको रूम के अंदर नहीं मिल रहा और आप हरी में हो, आप देख रहे हो मेरी चाबियाँ कहाँ गई, चाबियाँ कहाँ गई, जो कि मेरे साथ बहुत कॉमन होता है, तो आप ये प्ले साउंड पे क्लिक कर सकते हो और आपको साउंड से पता चल जाएगा कि कहाँ पे हैं आपकी कीज़। और अगर उसके बाद भी आपको साउंड सुन रहा है बट आपको समझ नहीं आ रहा है कहाँ है, तो ये वाला जो फीचर अब मैं आपको दिखाने वाला हूँ, इसको एप्पल बोलता है प्रिसीजन फाइंडिंग, और ये काम करेगा you one chip वाले आईफोन्स में, जो कि आईफोन 11 सीरीज है, iPhone 11, iPhone 11 pro, iPhone 11 pro max और आईफोन 12 सीरीज के फ़ोन, जो चार मॉडल हैं आईफोन 12 सीरीज के, सब में ये काम करेगा। उससे नीचे वाले आईफोन में ये फीचर काम नहीं करेगा क्योंकि उनमें you one chip नहीं है। तो यहाँ पे होगा क्या, जैसे ही आप फाइंड पे क्लिक करोगे आपको एक मेन्यू यहाँ पे डिफरेंट सा दिखेगा और उसके बाद आपको ये डायरेक्शंस भी बताएगा कि कौन सी डायरेक्शन में आपकी कीज हैं, कितनी दूरी पे हैं। ब्लूटूथ के साथ ये प्रिसीजन फाइंडिंग जो है वो काम करता है और 30 फीट तक आप अपने जो प्रोडक्ट है उसको डिटेक्ट कर सकते हो। जैसा कि आप अभी देख रहे हो मैंने बाहर रखा हुआ है, तो अगर मैं रॉन्ग डायरेक्शन में जाऊंगा तो ये वहाँ पे मुझे एक नोटिफिकेशन आ जाएगा कि आप रॉन्ग डायरेक्शन में जा रहे हो, दूसरी तरफ जाओ। तो जैसे ही आप दूसरी तरफ जाओगे आपको लेफ्ट एंड राइट ये बताता रहेगा और जैसे जैसे आप इसके पास आओगे जो यहाँ पे आपका फ़ोन है वो ज़्यादा तेज़ी से वाइब्रेट करने लग जाएगा, आपको हैप्टिक फीडबैक मिलेगा और उसके बाद आपको पता चल जाएगा आपकी कीज़ कहाँ पे है, जैसा आप वीडियो के अंदर अभी देख रहे हो। तो बहुत ही अच्छे से ये वाला जो फीचर है प्रिसीजन फाइंडिंग वाला वो काम करता है। अब प्रिसीजन फाइंडिंग तो आपने देखा, बट अगर आपका आईफोन कहीं बाहर खो जाता है, 30 फीट पे तो सारा टाइम नहीं रह सकता। मान लीजिए आपने कोई भी चीज़ जिसके साथ आपने AIRTAG को अटैच किया हुआ है वो कहीं बाहर रह गई है, तो किस तरीके से आप फाइंड कर सकते हो कि कहाँ पे है। तो AIRTAG क्या करेगा, AIRTAG एक सिक्योर ब्लूटूथ सिग्नल जो है उसको ट्रांसमिट करेगा और उसके बाद जो भी आईफोन उसके पास आएगा या कोई भी आईओएस डिवाइस उसके आसपास आएगा तो वो जो आईफोन इसके आसपास आएगा वो इसको डिटेक्ट कर लेगा और उसके बाद आई क्लाउड के अंदर जो आपकी लोकेशन है उसको अपडेट कर देगा और आपको एक नोटिफिकेशन आ जाएगा कि आपका जो AIRTAG है वो इस जगह पे है या आपका जो प्रोडक्ट है वो इस जगह पे पड़ा है और आप बहुत ही इजीली उसको फाइंड कर पाओगे। अब वो बात अलग है अगर कोई निकाल के ही AIRTAG को फेंक दे, बट ट्रैक करने की बात है तो ट्रैक बहुत ही इजीली कर सकते हो आप। और ये वाला जो प्रोसेस है ये पूरा इनक्रिप्टेड है एंड टू एंड, तो ना तो आपको पता चलेगा कि कौन से आईफोन ने लोकेशन दी है, ना उनको पता चलेगा कि किस बंदे का ये है। ये सब कुछ जो है ये क्लाउड में रहेगा और सब कुछ इनक्रिप्टेड है, तो एप्पल के पास भी ये डेटा नहीं जाएगा, तो आपकी जो इन्फॉर्मेशन है वो बिल्कुल सेव है। और इन केस अगर आपका AIRTAG नहीं मिल रहा है तो फाइंड my के अंदर एक और ऑप्शन है जिसको एप्पल कहता है लॉस्ट मोड। तो अगर आप इसको ऑन करते हो तो यहाँ पे आपको एक नोटिफिकेशन मिलेगा, लोकेशन जैसी ही अवेलेबल होगी, जैसे ही किसी भी आईओएस डिवाइस के आसपास आएगा लोकेशन अपडेट हो जाएगी। उसके अलावा यहाँ पे अगर आप चाहो तो अपना फ़ोन नंबर भी डाल सकते हो, ये आपकी मर्जी है, आप अगर करना चाहते हो। तो अगर मान लीजिए मैं यहाँ पे अपना नंबर डाल देता हूँ, तो यहाँ पे मैंने अपना नंबर डाला, नीचे एक मैसेज है, ऊपर अगर मैं एक्टिवेट पे क्लिक कर देता हूँ तो लॉस मोड जैसे ही आप इनेबल करोगे उसके बाद अगर ये AIRTAG किसी को भी मिलता है तो अगर वो अपने आईफोन के पास या एंड्रॉयड फ़ोन के पास इसको लेके आएंगे तो एक ब्राउजर खुलेगा जहाँ पे उनको आपका नंबर दिखेगा और वो आपके नंबर पे कॉल करके या मैसेज कर कर आपको बता सकते हैं। अब आईफोन में तो बहुत स्मूथली चलता है, उसके अलावा अगर आपके पास एंड्रॉयड फ़ोन भी है तो भी बहुत ही इजीली काम करेगा, एनएफसी से पेयर कर लेगा आपके एंड्रॉयड फ़ोन के साथ। तो मेरे पास यहाँ पे एक एंड्रॉयड फ़ोन है जिसके साथ मैं आपको यूज़ कर कर दिखाता हूँ। तो यहाँ पे है मेरा नोट टेन प्लस, यहाँ पे अगर मैं इसको पेयर करता हूँ तो उसके बाद एक वेबसाइट पे हमें जाना है, जस्ट वंस पे मैं क्लिक करता हूँ और उसके बाद पूरा डेटा यहाँ पे आ जाएगा स्क्रीन के ऊपर, अबाउट this AirTag, नीचे नंबर जो मैंने डाला था वो दिख रहा है और जिस भी बंदे को ये मिलेगा वो मुझे कॉल कर कर बता सकते हैं कि आपका AIRTAG जो है यहाँ पे पड़ा है। तो इस तरीके से आप सारी चीज़ें ट्रैक कर सकते हो और ये है मेन फीचर्स AIRTAG के। अब अगर कुछ और चीज़ों की बात करें, एक बंदे ने मुझे कहा था कि भाई मैं अपने ना गर्लफ्रेंड जो है उसकी स्कूटी में इसको डाल दूंगा। तो अगर आप किसी को ट्रैक करना चाहते हो तो एप्पल ने इस चीज़ के बारे में भी बहुत ध्यान से सोचा है। तो अगर आपका प्रोडक्ट नहीं है बट आपने किसी की कार में रख दिया, स्कूटी में रख दिया, किसी के बैग में डाल दिया कि आप उसको ट्रैक कर पाओ, तो AIRTAG जो है इस चीज़ को भी डिटेक्ट कर लेगा कि ये मेरा ओनर नहीं है, मैं किसी और के बैग में हूँ या मैं किसी और की कार में हूँ, और उनके आईफोन के ऊपर उनको मैसेज आ जाएगा कि AIRTAG जो है वो आपको फॉलो कर रहा है या किसी का AIRTAG आपको फॉलो कर रहा है, तो उनको पता चल जाएगा। तो बेसिकली आप किसी को ट्रैक नहीं कर सकते हो, किसी और यूज़र को। ये जो है ये आपके पर्सनल यूज़ के लिए, अगर आप किसी को ट्रैक करोगे तो उनके पास मैसेज चले जाएगा। तो ये है सारे के सारे AirTags के फीचर। तो अब आप लोग मुझे बताओ कि किस तरीके की वीडियो आप देखना चाहते हो AIRTAG से रिलेटेड। अभी तक जितने भी टेस्ट दिए हैं बहुत ही एक्यूरेट हैं सारी ट्रैकिंग, और क्योंकि अभी मेरे हाथ में आई है, अभी चार बजे हैं यहाँ पे, तीस अप्रैल है, तो जैसे ही आया मैंने साथ ही वीडियो बना दी है। तो अब आप बताओ सेकंड पार्ट में हम क्या टेस्ट करें AirTags के साथ, जो भी आप आइडियाज़ दोगे प्लीज़ मुझे कमेंट में बताओ और उसके ऊपर मैं सेकंड पार्ट बनाऊंगा इस वीडियो का। एंड प्लीज़ मुझे बताओ ये वीडियो कैसी लगी, एंड क्योंकि ये हिंदी में पहली वीडियो है तो प्लीज़ यार शेयर ज़रूर कर दो और लाइक करो, और चैनल पे नए हो तो Subscribe ज़रूर करो। और अब इसी नोट के साथ वीडियो को ख़त्म करता हूँ, मिलूंगा आपसे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए टेक केयर, बाय बाय।